इस वीडियो में आप सभी लोग को AdSense Approval लेने की एक ट्रिक के बारे में बताने वाला हूँ जिसको यूज करके आप सभी लोग एपने किसी भी डोमेन को Google AdSense में अप्रोव करा पाओगे तो डेफिनेटली आप सभी लोग इस वीडियो को बिना इसकीप करें सुरू सलाज त तो आज की इस वीडियो में जो ट्रिक बताऊंगा उसका यूज करके सिर्फ और सिर्फ आप 5-10 मिन के अंदर एक यूनिक आर्टिकल को बना पाओगे और उसको जब आप अपनी साइट पर अप्लोड करोगे तो easily आप सभी लोग को Google AdSense का अप्रोवल मिल जाएगा और ये तो complete देखता रहना है आप सभी लोग को एक भी पार्ट मिस नहीं करना है और अगर इस चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो definitely हमारे चैनल को subscribe भी कर देना है क्योंकि ऐसी ही वीडियो आप सभी लोग को free of cost में मिलती रहेगी वीडियो श्राट करने से पहले इस वीडियो का लाइक एम रहेगा 111 लाइक तो अभी थक लाइक का बटन नहीं दबाये तो जल्दी से दबा दो अब गयाज यह जो ट्रिक में आप सभी लोग के साथ शेयर करने वालों इसको यूज करके आप सभी लोग 5-10 मिंट के अंदर एक बढ़िया सा आर्टिकल तो ब पोजिशन पर रांक कर जाएगा पूजवरलों को कीवर्ड कहर्वर को आप terrific में प्लेसमेंट करना नहीं आता और पी ripe लिंक बना रहा तो इस पर दिटेल सीरीज में अल्रेडी बना रेक है उस आर्टिकल पर बैक लिंक्स बनाना नहीं आता तो इस पर डिटेल सीरीज मैंने उल्रेडी बना रखी है वीडियो के नीचे आप सभी लोग को सीरीज का लिंक मिल जाएका डेविनेंटली उस सीरीज को भी आप सभी लोग वाच कर ले तो चलते हैं लैपटोप की स्क्रीन पर वहाँ पर डिटेल में समझते हैं कौन सी ट्रिक है कैसे आप सभी लोग को वर्क करना है वीडियो पूरी देखते रहना बार-बार में आप सभी लोग को बहुत रहा हूं यहां पर मैं एक downloading site बना रहा था तो मुझे एक मतलब re-direction के लिए एक domain चाहिए था AdSense approval का तो फिर मैंने यहां पर यह domain खरीदा और उसको easily 5-6 दिनों के अंदर Google AdSense पाप्रोव करा दिया within 24 hour इसी trick को use करके तो चलिए trick कौन सी यह वो जानते हैं तो यहां पर हम क्या करने वाले की YouTube और Facebook के जो वीडियोज होते हैं उनके subtitle को डाउनलोड करके है आर्टिकल के रूप में बनाने वाले वो भी 5-10 मिंट के अंदर है यहां पर हम 1000, 2000 या 5000 वर्ड का आर्टिकल भी बना पाएंगे अब भी लाइब में आपसे लोग को बताता हूँ तो आपको आपके niche का coding YouTube पर सर्च करना है टाइटल और टाइटल के आगे English आपसे लोग को लगा देना है क्योंकि English का तो सब्टाइटल होगा वो easily generate हो जाएगा तो यहाँ पर example के लिए मैंने यहाँ पर search किया how to make चपाती और आगे English लगा दिया तो यहाँ पर बहुत सारी वीडियो आ गई अब यहाँ पर मैं ये एक 3 मिनिट वाली वीडियो उठा कर आप सभी लोग को बताने वाला हों के कैसे यहाँ पर हम कर सकते है तो आपको करना कुछ निए जो वीडियो का URL है उस URL को आप सरी लोग को क Walker करना है तो यहाँ पर उपर URL आते ही है तो URL को मैं Yummy судुस œब टाइटल है या नही तो यहाँ पर देख सको इस वीडियो में English शब टाइटल है तो इसका मैंने URL कोपी कर लिया अब आप सरी लोग को करना कुछ नहीं, गूगल पर आना है, यहाँ पर आप सरी लोग को YouTube सब्टाइटल डाउनलोड सर्च करना है, पहली जो वेबसाइट मिलेगी इस वेबसाइट पर आप सरी लोग को आना है, अभी मैं जो आर्टिकल डाउनलोड करूँगा, इसकी पलगर करना है, यहाँ पर 2-4 सेकंड का कुछ टाइमिंग लेगा, उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पर यह टेक्स्ट फाइल का जो ओप्शन आप सरी लोग को दिख रहा है, इस पर आप सरी लोग को क्लिक करना है, यहाँ पर जो भी आपकी फाइल होगी वो डाउनलोड हो आप सरी लोग को बता देता हूं कि यह यूनिक है या नहीं है, इसके बाद बताओंगा कि इसको आप सरी लोग को सही वे में इंप्लिमेंट कैसा करना है, जिससे कि फास्ट ली आपको गूगल एटसिंस का अप्रोवल मिल जाए, तो यहाँ पर चेक पलगरिसम पर क्लिक कर से आए, जो कि common line है, आप सरी लोग समझ सकते हो, पलिकरिसम का मतलब यह होता है, डूबलिकेट चेक करता है, कि यह आपका article जो किस से मेंच होता है, तो यहाँ पर देख सकते हो, यह एक line है, जो कि मतलब बहुत सारा लोग बोलते हैं, तो यार common सी बात है कि line तो same होगी, त साइट को सही वेमें कैसे implement करना है, वो मैं आप सब्सक्राइब को वीडियो में आगे बताउंगा, तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर 9 मिंट का यह वीडियो है, तो इस वीडियो को हम open करते हैं, इस वीडियो में भी आप सब्सक्राइब का option आ रहा है, और यहाँ पर टाइमिंग लेगा, टाइमिंग लेने के बाद आप सब्सक्राइब को नीचे download का section मिल जाएगा, तो यहाँ पर text की जो file का option है, इस पर मैं click करता हूँ, और यहाँ पर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं, कि किस जगे पर बल्गरिजम आ रहा है, या फिर किस जगे पर नहीं आ रहा है, तो आपे जगे पर बल्गरिजम चेकर टूल पर और यहाँ पर भई इस चीज को हम करते हैं, delete, delete करने के बाद यहाँ पर डालते हैं, जो भी हमने copy किया, और यहाँ पर अगर 1000 वर्ट से ज़्यादा का होगा, तो यहाँ पर नहीं करेगा, तो यहाँ से हमको इतना परसेंट यूनिक निकल रहा है, वो चीज हम यहाँ पर analyze कर लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर लग रहा है कि 3% यहाँ पर पल्गरिजम है, तो यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा है, पल्गरिजम आप सभी लोग देख सकतो, 6% के around यहाँ पर पल्गरिजम है, तो इ यहाँ पर match कर लिए भई, उस line को आप सभी लोग को delete कर देना है, इस line को मैं यहाँ से कर लेता हूं, copy up, जो same same line होती है, वो तो match करती है, तो यहाँ पर आना है, control F दबाना है, control F जैसी दबाओगे, यहाँ पर उस line को paste कर देना है, then find पर click करना है, तो यह वो line है, तो इस line को आप सभी लोग को directly यहाँ से remove कर देना है, इतना सा गाम आप सभी लोग को करना है, अब आप सभी लोग को इस article को सही way में डालना है, ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ पर आपको इसको सही से कैसे डालना है, तो जहाँ पर भी आप सभी लोग को यहाँ पर dot dot दिख रहा हो, तो उस जगे पर आप सरी लोग को विवस्तित करना होगा जिसे मुझे लग रहा है कि यहां से एक पूरा paragraph बन सकता है तो इसको मैंने यहां से अलग कर दिया उसी तरीके से आप सरी लोग को देखना है और यहां पर इस article को अलग-अलग paragraph में convert कर देना है अपने according और भई आपका यह article पूरा का पूरा तइयर जैसे मैं इसको करता हूँ copy copy करने के बाद यहां पर मैं आता हूँ ठीक है यहां पर आ जाते हैं यहां पर blogger के side पर आ जाते हैं यहां पर directly हम इस article को paste कर देते हैं अब जिसे पेश्ट करूंगा पुरा का पूरा आर्टिकल हमारे यहां पर आ जाएगा आप सही लोग देख सेथो बस थोड़ा सा आप सही लोग को इसको व्यवस्तित करना होगा कि तो अब इसको सही करने के लिए आप सही लोग को देख से तो ऐसा फाम में आ रहा है तो यह ह इंपूट के सेक्शन पर हें टाल देना है यहां पर हमना पूरा का पूरा पूरा आकर असा यह लोग विवस्तित हैं हमको कुछ ने पर अब इसको कपी करना के पाद यह मां पर लिए अपर पैश्ट कर देना है अब एकदम सही तरीके से आगया अब जो जो यहाँ पर heading से भई उनको यहाँ से आप सभी लोग normal से heading में convert कर लो और सारा का सारा काम यहाँ पर आपका convert हो गया अब यह देखता तो 16 वर्ड का article जो कि आप सभी लोग ने 5 मिंड में तयार कर लिया तो है ना बिल्कुल गजब की trick तो आप सभी लोग को बढ़िया लगी हूँ कि सारी सारी details में आप सभी लोग को दे दिये same way में अगर आप सभी लोग को कोई facebook page पर कोई video आप सभी लोग को दिखता है तो उसका link copy करने के बाद आप सभी लोग को उसका subtitle download करना है और download करने के बाद भई उसी तरीके से इसकी lines को आप सभी लोग को यहाँ पर ब्रैक कर लेना है और इसको paragraph में convert कर लेना है आप सभी लोग देख सो तो बिना कुछ करे यहाँ पर हमारा article तयार हो गया और इसी article को भी आप सभी लोग को publish कर लेना है और साथ इसाथ अपने articles को Google के top position पर rank भी करा सकते हो आप सभी लोग को यह वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके ही जाना कोई भी क्वाईरी हो, कोई भी problem आ रही हो blogging related या फिक किसी भी topic से related definitely नीचे comment section में बताएं मैं आपकी help जरूर करूँगा तो साथ ही अगर आप सभी लोग चाहते हो कि मैं किसी और topic पर वीडियो बनाऊ तो आप suggestion मुझे comment section में जरूर बताना तो guys मैं मिलता हूँ next video मैं thank you so much guys किसी और बता हुआ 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 है